हेलो एवरीवन, मैं हूं Nitesh Jadhav, white board study इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे design Turing machine for even palindrome over A comma B closure. मतलब देखिए, आपकी स्ट्रिंग इवन लेंथ रहेगी और वो पैलिंड्रोम स्ट्रिंग होगी और जिसमें ए और बी का कॉम्बिनेशन रहेगा। मतलब ये आपकी लैंग्वेज इस तरीके की हो सकती है, W W R, W W R means W का रिवर्स, ओके, और W belongs to A comma B closure. यहाँ पे क्लोजर है मतलब आपकी स्ट्रिंग एम्प्टी भी हो सकती है, मीन्स आपके टेप में सिर्फ ब्लैंक भी रहेंगे और आपके टेप में ब्लैंक रहेंगे तो इनिशियल स्टेट क्यू जीरो पर आपको ब्लैंक मिलेगा और उस टाइप की भी स्ट्रिंग आपकी एक्सेप्ट हो जाएगी, ओके, क्योंकि जीरो आल्सो इवन नंबर है, ओके, ब्लैंक स्ट्रिंग भी एक्सेप्ट हो जाएगी, इवन Palindrome हो गई वो, ओके। तो अभी देखिए यहाँ पे आगे तो एक सैम्पल स्ट्रिंग ली है यहाँ पे जो इवन Palindrome है, ए बी ए बी और यहाँ पे उसका रिवर्स बी ए बी ए, ये ए बी ए बी आपका डब्ल्यू और उसका reverse B A B A, okay. और आप उसको पूरा रिवर्स पढ़े तो आपको सेम स्ट्रिंग मिल जाएंगी और इसकी लेंथ भी इवन है, ओके, तो इसलिए ये इवन लेंथ Palindrome हो गई आपकी स्ट्रिंग। और ये हमारा टेप और इसमें ए नंबर ऑफ ब्लैंक आपके कैपिटल बी हो सकते हैं। इसी तरह के मैंने और Palindrome के लिए भी ऑलरेडी वीडियो, वीडियो बना है, वो भी आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में विजिट कर सकते हैं, ओके। तो अभी कंटिन्यू करते हैं इस एग्जांपल के साथ। तो पहले हम लॉजिक समझते हैं Turing Machine ड्रॉ डिज़ाइन करने के लिए क्या यूज़ करेंगे। तो देखिए ये Palindrome स्ट्रिंग है, मतलब ये आपका फर्स्ट सिंबल और ये लास्ट सिंबल मैच करेगा। यहाँ पे ए है तो यहाँ पे भी ए मिलेगा, लास्ट सेकेंड बी है तो लास्ट सेकेंड भी बी मिलेगा, थर्ड ए है तो लास्ट थर्ड भी ए मिलेगा, ओके, लास्ट में बी है तो यहाँ पे भी आपको उसके लिए मैचिंग बी मिलेगा। तो इस तरह से हम मैच करेंगे। तो देखिए पहला आपका हेड इनिशियली इस ए को रीड करेगा और यहाँ पे हम कर देंगे ब्लैंक, ओके। फिर अभी राइट में जाना है, जो भी मिलेगा एज it is रखना है, मतलब ए रीड करो, ए राइट करो, बी रीड करो, बी राइट करो और राइट में जाते जाते हम बी तक, जब तक हमें ये ब्लैंक नहीं मिलता तब तक हमें राइट में आना है। जब हमें ये ब्लैंक मिलेगा फिर से लेफ़्ट में जाना है, ओके। तो जब हम लेफ़्ट में जाएंगे तो इस यहाँ पे ए था जिसको हमने ब्लैंक किया, इस ए के लिए मैचिंग हमें ये ए मिल जाएगा, ओके। तो फिर इस ए को भी ब्लैंक करेंगे, फिर से सभी सिंबल्स को एज it is रख के रीड राइट करके एज it is रख के लेफ़्ट में आना है, फिर से ब्लैंक तक, ओके। फिर से ब्लैंक मिलेगा तो राइट में जाना है, फिर बी मिलेगा, इसको ब्लैंक कर देंगे, फिर इस बी के लिए मैचिंग बी ढूंढना है, वो लास्ट में रहेगा, ओके। फिर से यहाँ से राइट में जाना है रीड राइट करके, ओके, ब्लैंक मिलेगा, ब्लैंक को एज it is रख के लेफ्ट में आना है, तो इस बी के लिए मैचिंग ये बी मिलेगा, तो इस बी को भी ब्लैंक करेंगे, ओके। तो इस तरीके से इस तरीके से ये सभी मैच हो जाएंगे।
ओके, तो अभी हम Turing Machine Design देखते हैं। Turing Machine लॉजिक तो हमने समझ लिया, अभी हम Turing Machine देखेंगे और एक स्ट्रिंग, ये स्ट्रिंग कैसे एक्सेप्ट होती है, ये इवन Palindrome स्ट्रिंग है, ये स्ट्रिंग को भी हम इस Turing Machine की मदद से एक्सेप्ट करेंगे, स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। ओके, तो देखिए अभी Turing Machine में लॉजिक क्या है, क्यू ज़ीरो इनिशियल स्टेट है। ओके, तो यहाँ पे देखिए आपके मशीन में ए कॉमा बी क्लोजर दिया था। ओके, मतलब ए और बी कोई भी आपकी स्ट्रिंग लेंथ ज़ीरो हो सकती है, तो उस केस में डायरेक्टली आप फाइनल स्टेट को जाएंगे, accepting state, directly blank symbol मिलेगा, read blank write blank move to right. Okay, और अगर आपके स्ट्रिंग में ए और बी का कोई भी कॉम्बिनेशन होता है और आपके स्ट्रिंग की लेंथ इवन होती है, तो उस केस में हम देखिए ए के साथ ए को मैच करेंगे, तो ये रूट फॉलो होगा Q zero Q one Q two. और आपको बी मिलता है तो बी के साथ बी मैच करेंगे, तो ये रूट फॉलो करेंगे Q zero Q four Q five Q three, ये रूट। ए के साथ ए को मैच करने के लिए ये रूट, बी के साथ बी को मैच करने के लिए ये रूट। बहुत ही आसान सा लॉजिक है, हम इस स्ट्रिंग के साथ और क्लियरली समझेंगे। ओके, तो देखिए सभी ट्रांजिशंस कवर होने चाहिए, इसलिए मैंने ये स्ट्रिंग ली है। ओके, ताकि आपको समझ में और सभी समझ में आए और सभी ट्रांजिशंस हमारे कवर भी हो जाएंगे। ओके, तो अभी स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। देखिए हम इनिशियली क्यू ज़ीरो स्टेट पे है। ओके, तो रीड किया ए, क्यू ज़ीरो पे रीड किया ए, राइट किया बी, देखिए ए की जगह पे राइट किया बी। ओके, और हेड को मूव करना है राइट में। देखिए क्यू वन पे पहुंचे, क्यू वन पे मिलेगा बी, रीड करो राइट करो बी, राइट में मूव करो, रीड करो ए राइट करो ए, राइट में मूव करो। जितने भी एज बीज मिलेंगे सभी एज it is रख के राइट में मूव करना है। देखिए बी को रीड किया राइट किया, ए को रीड किया राइट किया, बी को रीड किया राइट किया, राइट में मूव करते जाना है क्यू वन पे। ओके, तो जब तक हमें ये ब्लैंक नहीं मिलता बी, तब तक राइट में मूव करते जाना है। अभी देखिए क्यू वन पे ब्लैंक मिला तो रीड करो ब्लैंक, राइट करो ब्लैंक और हेड को मूव करना है लेफ्ट में। ओके, तो लेफ्ट में मूव किया। अभी जैसे आपने हेड को लेफ्ट में मूव किया, आप क्यू टू पे पहुंचे हैं, तो हमने इस ए को ब्लैंक किया था, तो इस ए के लिए मैचिंग हमें ये ए मिल गया। देखो हमने जो लॉजिक देखा था यहाँ पे, तो इस ए के लिए मैचिंग ए मिल गया इस ब्लैंक से पहले। ओके, तो ब्लैंक तक जाना है, एक स्टेप लेफ्ट में आना है, फिर मैचिंग मिल जाएगा। ओके, तो देखिए क्यू टू पे रीड किया ए, राइट किया ब्लैंक, और कहाँ मूव करना है अभी लेफ्ट को। ओके, लेफ्ट को जाओ। अभी क्यू थ्री पे ए मिलेगा, बी मिलेगा, जितने भी एज मिलेंगे बीज मिलेंगे, रीड करो ए, ए राइट करो ए, लेफ्ट में मूव करो। ओके, रीड करो ए, राइट करो ए, लेफ्ट में मूव करो। ठीक है, लेफ्ट में जा रहे हैं। बी मिला, बी को रीड करो, राइट करो, लेफ्ट में मूव करो। बी मिला, रीड करो, राइट करो, लेफ्ट में मूव करो। ए मिला, रीड करो, राइट करो, लेफ्ट में मूव करो।
ए बी जो भी मिलेंगे रीड करना है, राइट करना है, लेफ्ट में जाना है, ए को ए रखना है, बी को बी रखना है, लेफ्ट में जाते जाना है, कब तक आपको फिर मिल जाएगा ये ब्लैंक। ओके, तो क्यू थ्री पे आपको मिलेगा ब्लैंक। तो मैं यहाँ पे लिख के लेता हूँ अपडेटेड टेप, ये ब्लैंक लिखा है यहाँ पे। ओके, तो क्यू थ्री पे हमें ये ब्लैंक मिला है, देखिए यहाँ पे ट्रांजिशन लिखा है ब्लैंक के लिए। क्यू थ्री पे ब्लैंक मिला, रीड करो बी ब्लैंक, राइट करो ब्लैंक और हेड मूव करेगा राइट को। देखिए आप पहुंच गए क्यू ज़ीरो पे। क्यू ज़ीरो पर अभी आपको क्या मिला है, देखिए बी मिला है, रीड करो बी, राइट करो ब्लैंक। ओके, और हेड मूव करेगा राइट में। ओके, तो आप पहुंच गए क्यू फोर पे। क्यू फोर पे ए मिलेगा, बी मिलेगा, वैसे ही रखना है और राइट को जाना है, पूरे हमें राइट को जाते रहना है। देखिए ए बी जो भी सेल्फ का ट्रांजिशन है कितने भी बार रिपीट हो सकता है, ए मिलेगा बी मिलेगा, राइट करते जा, रीड राइट करते जाना है, मतलब एज इट इज़ रखना है और राइट को मूव करते जाना है हेड को। अभी क्यू फोर पे आपको मिलेगा, देखिए राइट को जाते आए हम ये ट्रांजिशन की मदद से, फिर क्यू फोर पे आपको मिलेगा ब्लैंक, रीड करो ब्लैंक, राइट करो ब्लैंक और लेफ्ट में मूव करो। देखिए फिर अभी देखिए ये बी को ब्लैंक किया, इसके लिए मैचिंग ये बी मिला है अभी, देखिए स्मॉल बी। ओके, तो क्यू फाइव पे हमें मिल गया ये बी, रीड करो बी, बी राइट करो ब्लैंक। ओके, इस बी को ब्लैंक किया था, इस बी को भी ब्लैंक कर दिया। देखिए बी को ब्लैंक किया था उसके लिए मैचिंग बी को भी ब्लैंक करेंगे, ये स्टार्टिंग का भी, ये एंडिंग का भी। ओके, ऐसे तो रीड किया बी, राइट किया ब्लैंक और लेफ्ट को मूव करो। देखिए लेफ्ट को मूव करना है, क्यू थ्री पे पहुँचे, क्यू थ्री पे ए मिलेगा बी मिलेगा, सबको एज इट इज़ रख के लेफ्ट में जाना है। देखिए बी को रीड किया, राइट किया, लेफ्ट में मूव करो, ए किया, ए को राइट किया, राइट किया, लेफ्ट में मूव करो। उसके बाद क्यू थ्री को मिलेगा ये ब्लैंक। ओके, तो मैं लिख के लेता हूँ, देखिए ए बी बी ए और ये आपका ब्लैंक। ओके, <clears throat> तो अभी देखिए हम या इस बी तक पहुंच चुके हैं, क्यू थ्री पे हमें ये ब्लैंक मिला, तो ये देखिए यहाँ पे ट्रांजिशन है, रीड करो बी, राइट करो बी, रीड करो ब्लैंक, राइट करो ब्लैंक और राइट में मूव करना है। देखिए क्यू वन पे पहुँचे, क्यू वन पे मिला ए, देखिए ए के लिए ये रूट, बी रहेगा तो ये रूट। ओके, बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है। ए को रीड करो, बी को राइट करो और राइट में मूव करो। देखिए क्यू वन पे ए मिलेगा, ए मिलेगा, बी मिलेगा, वैसे ही रखना है और राइट को मूव करते जाना है। देखिए बी मिला एज इट इज़ रखा, ए मिला एज इट इज़ रखा, मतलब ए रीड किया, ए राइट किया और राइट को मूव किया। ओके, ऐसे राइट में जाते जाते अभी क्यू वन पे बी मिलेगा, बी को रीड करो, बी को राइट, ब्लैंक को राइट रीड करो, ब्लैंक को राइट करो और लेफ्ट में मूव करो। ओके, तो देखिए क्यू टू पे मिलेगा ए, ए को रीड करो, ए को ब्लैंक को राइट करो, ए रीड किया, ब्लैंक राइट किया, और देखिए इस ए के लिए ए मैचिंग मिल गया। ओके, तो लेफ्ट में जाना है। अभी क्यू थ्री पे पहुँचे, क्यू थ्री पे ए मिलेगा, बी मिलेगा, एज इट इज़ रखना है, लेफ्ट में जाना है। देखिए लेफ्ट में जाओ, एज इट इज़ रखो, बी मिला, एज इट इज़ रखा, लेफ्ट में गए। अभी यहाँ पे क्या मिला, क्यू थ्री पे ब्लैंक मिला, तो मैं यहाँ पे नीचे लिख के लेता हूँ अपडेटेड टेप। ओके, तो हम क्यू थ्री पे है अभी। क्यू थ्री पे क्या मिला है हमें, ब्लैंक। ओके, तो देखिए ये ब्लैंक मिला, रीड करो ब्लैंक, राइट करो ब्लैंक, राइट में मूव करो। ओके, क्यू ज़ीरो पे मिला बी, रीड करो बी, राइट करो बी। ओके, रीड किया बी, राइट किया ब्लैंक और राइट में मूव किया। देखिए क्यू फोर पे बी मिला, रीड करो बी, राइट करो बी, राइट को मूव करो। ओके, राइट में मूव किया। जब क्यू फोर पे मिला ब्लैंक, रीड करो ब्लैंक, राइट करो ब्लैंक, लेफ्ट में मूव करो, लेफ्ट में मूव किया तो क्यू फाइव पे मिला बी। देखिए इस बी के लिए ये भी मैचिंग मिला। ओके, तो रीड किया बी, राइट किया ब्लैंक और लेफ्ट में मूव किया। देखिए लेफ्ट में मूव किया तो क्यू थ्री पे अभी मिला है ब्लैंक। देखिए लिख के लेता हूँ मैं यहाँ पे ब्लैंक ब्लैंक, क्यू थ्री पे ये ब्लैंक मिला है। रीड करो ब्लैंक, राइट करो ब्लैंक, राइट को मूव करो। देखिए राइट को मूव किया। अभी क्यू ज़ीरो पे हमें क्या, क्यू ज़ीरो पे पहुँचे और हमें क्या मिला है ब्लैंक। देखिए क्यू ज़ीरो पे ब्लैंक मिला है, इसका मतलब आपके सभी एज और बीज मैच हो चुके हैं, मतलब आपकी Palindrome स्ट्रिंग आपकी एक्सेप्ट होने वाली है, अभी पूरी ख़त्म हो चुकी है आपकी आपकी लिस्ट। आपको ब्लैंक मिला है मतलब क्यू ज़ीरो पे। देखिए अभी रीड करो बी, राइट करो बी और आप पहुंच गए एक्सेप्ट स्टेट को। आपका मशीन ये स्ट्रिंग एक्सेप्ट करके हॉल्ट हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आपको क्यू ज़ीरो पे जब भी ब्लैंक मिलेगा मतलब आपके ए और बी मैचिंग हो चुके हैं, नहीं तो इस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है, even palindrome string over A comma B. Okay, सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है, आपकी <clears throat> आप अलग-अलग तरीके से भी इसके लिए मशीन डिज़ाइन कर सकते हैं। Turing Machine आपके स्टेट वेरी हो सकते हैं, नंबर ऑफ स्टेट्स, आप लॉजिक भी कुछ अलग लॉजिक भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो हमने ये लॉजिक यूज़ किया है और ये बहुत ही सिंपल लॉजिक है और अंडरस्टैंडिंग के लिए के लिए भी आसान है। ओके, बहुत ही सिंपल। देखिए ए के लिए ए मैच करना है तो ये रूट, बी के लिए बी मैच करना है, स्ट्रिंग के स्टार्टिंग का ए और स्ट्रिंग के एंडिंग का ए मैच होगा, ये बी उसी पोजीशन पे एंडिंग पे भी आपको मैचिंग मिलेगा। ओके, तो ए के लिए ये रूट, बी के लिए ए रूट। जब आपकी स्ट्रिंग ख़त्म हो जाएगी, जब क्यू ज़ीरो पे आपको ब्लैंक मिलेगा, तब आपके एक्सेप्टेंस फाइनल स्टेट पे जा सकते हो और आपका स्ट्रिंग एक्सेप्ट होके हॉल्ट हो जाएगी। अभी एक ध्यान रखना है आपको, जब भी आप Turing Machine Design करते हो तो अभी इवन Palindrome के लिए डिज़ाइन किया है तो इवन Palindrome स्ट्रिंग ही एक्सेप्ट होनी चाहिए स्ट्रिंग। अगर कोई अलग स्ट्रिंग रहती है तो वो बीच में ही कहीं पे अटक जाएगी, वो फाइनल स्टेट पे नहीं पहुंचेगी। ओके, तो थोड़ा ध्यान से डिज़ाइन करना है। ओके, तो इस मशीन की मदद से आप ए और बी का कोई भी कॉम्बिनेशन रहेगा और वो स्ट्रिंग अगर इवन लेंथ Palindrome होगी तो वो आप एक्सेप्ट हो जाएगी, आप फाइनल स्टेट पे बिल्कुल पहुंच जाओगे। कितनी भी बड़ी स्ट्रिंग हो, सिर्फ ए और बी का कॉम्बिनेशन उसमें होना चाहिए और वो इवन Palindrome होना चाहिए, इवन लेंथ होनी चाहिए स्ट्रिंग। ओके, तो इस तरीके के और भी एग्जांपल मैंने सॉल्व किए, आप मेरे प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं, मैं प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आपके कोई सजेशन हो तो कमेंट करके ज़रूर पोस्ट कीजिए। Okay, thank you.